Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खोपरा पाक, या जिसे नारियल की बर्फ़ी भी कहा जाता है, और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, एकदम सॉफ्ट, एकदम मॉइस्ट, और आप इसे घर पर रखे कुछ सामान से ही सिर्फ 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने गैस पर एक कढ़ाई रखी है। इसमें हमने 200 ml फुल क्रीम दूध लिया है। ये मैंने कच्चा दूध लिया है, आप चाहें तो उबला हुआ भी ले सकते हैं, बस कोशिश ये करें कि फुल क्रीम दूध लें। और ये 200 ml दूध है और इसमें डाल देंगे, और साथ ही हम इसमें 150 ग्राम चीनी डाल देंगे, और साथ ही हम इसमें एक चम्मच ये केसर वाला दूध डाल देंगे। एक चम्मच गर्म दूध में मैंने केसर के कुछ धागे डालकर थोड़ी देर के लिए रख दिया था, और अब ये दूध हम इसमें डाल देंगे। ये optional है, अगर आपके पास केसर ना हो तो आप ये ना डालें या आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक उबाला आने देंगे। गैस का फ्लेम हमने हाई रखा हुआ है और इसे एक उबाला आने के तक हम इसे थोड़ा सा चला लेंगे इस तरह से। और ये देखिए, दूध में जब चीनी मेल्ट हो गई है तो आप इसका कलर देख सकते हैं कितना चेंज हो गया है। इस तरह से चीनी पहले डालने से आपकी जो बर्फ़ी है वो बहुत ही बढ़िया बनती है। और ये देखिए, इसमें उबाला भी आ चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ही उबलने देंगे। और ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट बनकर तैयार होती है, और सबसे बड़ी बात कि इतनी जल्दी बनकर तैयार होती है कि आपके घर अचानक कोई मेहमान आने वाले हों या कोई भी त्यौहार हो तो आप इसे सिर्फ 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे, और साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा ये orange food colour डाल रही हूँ। ये जो पाउडर वाला कलर को मैंने थोड़ा सा पानी में डालकर अच्छे से डिल्यूट कर लिया है, उसमें डाल देंगे। तकरीबन एक चौथाई चम्मच ही मैंने इसमें डाला है और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कलर डालना भी optional है, पर क्योंकि मैं इसे केसरी रंग देना चाहती हूँ तो मैं इसमें ये डाल रही हूँ। आप चाहें तो इस बर्फ़ी को बिना केसर और बिना इस फूड कलर के भी बना सकते हैं, तब भी इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। और अब हम इसमें यहाँ पर 200 ग्राम ये desiccated coconut या जिसे नारियल का बुरादा भी कहा जाता है, इसमें डाल देंगे और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इसे थोड़ी देर के लिए चला लेंगे जब तक ये जो नारियल का चूरा है पूरा ये दूध के मिक्सचर को अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं कर लेता। दो से तीन मिनट हो चुके हैं और इस तरह से हमें देखिए इसे लगातार चला रहे हैं और गैस का फ्लेम हमने लो रखा हुआ है और ये ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे और देसी घी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे लो फ्लेम पर ही दो मिनट के लिए और पका लेंगे। एक चम्मच देसी घी से इस खोपरा पाक की जो है टेस्ट तो बढ़ता ही है, साथ ही इसमें एक अच्छी सी ग्लेज़ आ जाती है, काफ़ी सॉफ्ट और मॉइस्ट हो जाती है ये। और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और लीजिए, हमारी खोपरा पाक का जो मिक्सचर है ये तैयार हो चुका है। अब हम इसे सेट करेंगे। सेट करने के लिए अगर आपके पास कोई बर्फ़ी की ट्रे हो तो आप बर्फ़ी की ट्रे ले सकते हैं, नहीं तो आप इसे नॉर्मली एक कोई भी प्लेट ले लें। जैसे मैंने ये प्लेट ली है और इसके ऊपर थोड़ा सा हम देसी घी लगा देंगे और इसे इस तरह से अच्छे से फैला लेंगे। और अब हम इसके ऊपर ये खोपरा पाक का मिक्सचर रखेंगे और इसे चम्मच से या फिर स्पैचुला से ही इस तरह से इवनली थोड़ा सा फैला लेंगे। जितनी मोटाई आप रखना चाहते हैं उतना ही रख सकते हैं इसे इस तरह से। किनारों से हम इसे इस तरह से अंदर की तरफ करते जाएंगे और ऊपर से फ्लैट करते जाएंगे। देखिए इस तरह से, और इसे हमने इवनली अच्छे से फैला लिया है। अब हम इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा रहे हैं। आप चाहें तो इसे ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं या फिर आप इसे इसी तरह से प्लेन भी सर्व कर सकते हैं। और अब हम इसे 10 मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पर ही रख देंगे या फिर आप इस फ्रिज में भी रख सकते हैं इसे थोड़ा सा, ताकि ये थोड़ा सा सेट हो जाएगा। और ये देखिए सेट हो चुका है। तो अब हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे। आप इसे छोटे या बड़े अपनी मनपसंद किसी भी शेप्स में काट सकते हैं। और ये हमने इन्हें पीसेस में काट लिया है और अब मैं इन्हें इस तरह के पेपर कप्स में रख रही हूँ। ये पेपर कप्स आपको मार्केट से मिल जाएंगे, वरना आप इसे अमेज़ोन से भी ले सकते हैं। तो लीजिए, जैसी बड़ी-बड़ी शॉप्स जैसे हल्दीराम या बीकानेर वाला पर आपको खोपरा पाक मिलता है, अब बिल्कुल वही टेस्ट और वही एकदम प्रेजेंटेशन आप घर पर भी तैयार कर सकते हैं अपने भाइयों के लिए। और ये देखिए, ये एक खोपरा पाक मैं आपको अंदर से दिखाती हूँ। देखिए अंदर से कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है कि जब आप इसे बनाएंगे तभी आप ये टेस्ट कर पाएंगे और वही फील कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप इस त्यौहार पर अपने भाइयों के लिए ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई-नई रेसिपीज़ के लिए।